डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट टैक टीवी असलाम अलेकूम, टैक टीवी के पाकिस्तान स्टुडियो में आपको कहेंगे खुशामदीद, मैं हूँ कौक पारू की, सबसे पहले शामल करेंगे नियूँ, हैट नाइस केनेडियन वजीर आजम का महलियाती तब्दीली के हवाले से आहम दावा शाम के सदर के हमायती की एजाजी कौंसल की हैसित को खत्म कर दिया गया केनेडियन वजीर इंखार जगमीट सिंग का बी-सी में सस्ती रहाइश परहाम करने का बादा दोराने हिरासत मैंग बैंग जू के साथ धोका किया गया वुकला अक्वाम मुत्तेदा मिजजाईलों की तहकीकात के लिए माहिरीन परहम करें साओधी वजीर खारचा मशी के बुस्ता के मुमालिक अमरीका को बीच में लाने के बजाए अपने मसाइल खुद हल करें एरानी सदर हेडलाइंस आपने जौनी खबरों की तफसील शामल करेंगे स्प्रिक के बाद हुण के लिसे जिए घजेख औररे कारें स्ब्स्ट मेरी kinda C virtually for 16 years. I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. बेहतरीन फैसिलिटीज और एमेनिटीज के साथ दो और तीन बेडरूम के सुपर लक्षरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल. हर अपार्टमेंट विला जैसा, रोशन और कुछादा. बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें. मैं अपने ओवर्सीज पाकिस्तानी बेहनों और भाईयों के लिए ला रहा हूँ. एक शानदार प्राजेक्ट मदीना मॉल एंड रेजिदेंसी. तफसीलात के लिए राप्ता कीजिए शराज बदर 519-807-8771. एमेल कीजिए शराज at propertybrothers.com. आगे बढ़ेंगे खबर शामल कर लेते हैं. आपको बताएं पाक पौच के सरबरा जर्नल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि सिवल इंतिजामिया को भरपूर मदद फराहम करके जलजले से मतासरा इलाकों में बहाली का काम जल्द होगा. वजी चानते हैं इस रिपोर्ट म पाक पौच के सरबरा जर्नल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि सिवल इंतिजामिया को भरपूर मदद फराहम करके जलजले से मतासरा इलाकों में बहाली का काम जल्द होगा. पाक पौच के शुबत आलुका तयामा के मताबिक सरबरा पाक पौच जर्नल कमर जावेद को का दौरा किया आर्मी चीफ ने मीरपूर में जातला किनाल रोट का फिजाई चाहिजा लिया जबके मुतासरा रोट की बहाली के लिए जारी इंतिजामात भी देखे इस मौके पर पाक फाउच के सरबरार जर्णल कमर जावेद बाजवा का कहना था कि जलजले से मुतासरा हर मुमकिन खयार र Sandy की बहाली के लिए हर मुमकिन तावून करें और सिवल इंतिजामिया को भर पूर मदद पराहम करके मुतासरा इलाकों में जल्ड जल बहाली का का मुकाम मकूमल करके हालात और जिंदागी को मामूल पर लाएंगे वाके के इतिला मिलते ही आर्मी चीफ की हिदायत पर पाक फाज कीम दादी टीमें रेस्क्यू के लिए रवाना हो गई थी जलजले के नतीजे में तीस से जाइद अफराद जाबा हक चार सो से जाइद जखमी हुए मजमुई तापर चार सो पचास घर मतासिर हुए एक सो पैंटिस को ज्यादा नुकसान पहुँचा जलजले में जातला करोड मुकामल तापर तबाह हो गया इलाकों का मवासलाती निजाम दरहम बरहम हो गया मंगला जाने वाली मरकज इशारा और मतादित बुल जमीन बूस हो गए आगे बढ़ेंगे मजीद खबरे भी बुलिटन का हिस्सा बनाएंगे आपको बताएं कैनेटिन वजीर आजम और लिबरल रानुमा जस्टिन टूडू का कहना है कैनेटीन वजीर आजम और लिबरल रानुमा जस्टिन टूडू का कहना है किनेटीन वजीर आजम और लिबरल रानुमा जस्टिन टूडू का कहना है जिसका मकसर दरजह रारत में 2 डिग्री सेंटी ग्रेट तक कमी लाना है इस कसीरल गौमी इत्फाक राय के तहट कैनडा ने अपने ग्रीन हाउस कैसो के खराज को 2030 तक 2005 की सता से 30 पीसस से कम करने का एहद किया था इस सता को सबसे पहले स्टेफिन हॉर्पर की कंसिवेटिव हकूमत ने मुकरर किया था इस हफ़ते इंतिखाबी मोहिम के दौरान टूडू ने बार बार कहा कि उनके लिबरल्स ने इस हदफ को पूरा करने के लिए कैनडा को रास्ते पर डाल दिया है और आप उस से तजाबस करने का वादा कर रहे हैं ताहम उनकी अपनी जमात की जानिब से जारी की गए रिपोर्ट उनके बायान से अलग है केनेडिन वजीर खार ज़ा करिशिया फ्री लाइन ने शाम के सदर बशार अलस्त की हमात और मतनाजा सोशल मीडिया पोस्ट पर वसीम रामली की मौन्टरियाल में एजाजी कांसल की हैसित को खत्म कर दिया है केनेडिन वजीर खार ज़ा करिशिया फ्री लाइन ने शाम के सदर बशार अलस्त की हमात और मतनाजा सोशल मीडिया पोस्ट पर वसीम रामली की मौन्टरियाल में अजाजी कांसल की हैसित को खत्म कर दिया है फ्री लैंड ने एक बायान में कहा कि वसीम रामली के प्रेस और सोशल मीडिया पर आवामी स्था पर पेश करदा ख्यालात हैरां कुन और नकाबले कुबूल है रामली के ख्यालात पर तबादे ख्याल करने वाले किसी भी शक्स को ग्लोबल अफिर्स कैनडा को इस सलायत में खिदमात अंजाम देने के लिए कभी मनजूरी नहीं देनी चाहिए थी महकमे के फैसले का जाइजायल लेने के बाद मैंने एउदेदारों को फौरी तोर पर उनकी हैसित मनसूख करने की हिदायत की है दमश्क में शाम की हुकूमत की जानित से मौन्टरियाल के ताजिद को उस उहदे के लिए नामजद किये जाने के बाद आलमी अमूर के उदेदारों ने गर्मियों के दौरवान रामली की एजाजी कौनसल के तोर पर तकरूरी की मनजूरी दी थी इस मनजूरी को रामली की असद के लिए खुलकर हिमार के बावजूद अता किया गया था जिसकी हुकूमत शाम में खूनी आठ साला खाना जंगी के दौरान इختलाफ एराई को खत्म करने के लिए कीमियाई हत्यारों और दीगर तद्बीरों के साथ साथ इस मौल के खिलाफ मगربी पाबंद्य को तनकीद का निशाना बनाने वाली सोशल मीडिया पोस्टों को भी खबूल करती है ये कमक्तूबर को अपना उधास समालने वाले रामली ने शाम में वाइट हैलमिट इनसानियत पसंद तन्जीम को भी दैशतगर्ट परार दिया था प्री लाइन ने कह पर गहरे अफसोस का इजहार करना चाहती हूँ वाज़ रहे कि कैनेडा ने 2012 में दमच के साथ सेफार्थी तालुकात मुनकता कर दिये थे शामी हुकूमत ने पासपोर्ट और दीगर इंतजामी अमूर में शामियों की मदद के लिए मौन्ट्रियाल और वैंकोवर में एज जानते हैं सिपोर्ट में एंडीपी रहनुमाज अकमीद सिंग का कहना है कि उनकी पार्टी के बिटिश कॉलम्बिया के लिए मनसुवे में सस्ती रहाईश और महुलियाती तबदीली से निमतने को तरजी ती गई है सिंग ने बी-सी के लिए नई डील का ऐलांग कर दिया बरनाभी में अपने हलके में उन्होंने बिटिश कॉलम्बियंस के लिए इंतिहाई आहम अमूर को नजर अंदास करने पर लिबरल्स और कंसिवेटिव दोनों पर तनकीद की उन्होंने कहा जब बी-सी के खांदानों ने कुट खरीद से बाहर हाउसिंग मार्कीट में की शराकतदारी के मुस्तहिक हैं एक नई डेमोक्रेटिक हकुमत जिसमें हमत होगी कि वो सही तरीके से ये काम कर सके और इस बात को यकीनी बनाए कि हर शक्स को घर बनाने के लिए सस्ती जगा मिल जाए मैंग वैंग जू के दिफा के बुकला का दावा है कि हुआवे उनकी जाती और कमपनी के बारे में रजाकराना मालूमात से मुतालिक धोका दही की गई थी जब दिसम्बर 2018 में वैंकोवर के हवाई अड़े पर बौर्डर आफिसर्स ने उन्हें हिरास्त में लिया था मजीद चानते हैं सिपोच में मैंग मैंग जू के दिफा के वुकला का दावा है कि हुआवे एक्जेकिटिफ के साथ उनकी जाती और कमपनी के बारे में रजाकराना मालूमात से मुतालिक धोका दही की गई थी जब दिसम्बर 2018 में वैंकोवर के हवाई अड़े पर बौर्डर आफिसर ने उन्हें हिरास मैंग वैंग जू को दोका दिया गया और उन्हें गहर कानूनी और गहर मुनस्पाना तोर पर उनकी आईनी हुकूक से भी महरूम किया ऐसा मालूम होता है कि सुबूतों को हकाइक से हटकर पेश किया गया फैटिन ने हॉल्म से दख़ास की के कैनेडिन अटॉर्णी जानल क को रिकॉर्ड सामने लाने का हुकूम दे ताकि उनके मौकिफ की ताईद हो सके अख़ाम मुदानों की तहकीकात के लिए माहरीन परहम करें कुछ बात करेंगे अरब मीडिया के मताबक साओधी वजीर खारजा आदिल जुबैर ने कहा है कि यकीन है तेल तनसिबात पर साओधी वजीर खारजा आदिल जुबैर ने कहा है कि अक्वाम मुदाधा मिजालों की तहकीकात के लिए माहरीन परहम करें अरब मीडिया के मताबक साओधी वजीर खारजा आदिल जुबैर ने कहा है कि यकीन है कि तेल तनसिबात पर दाग गए मिजाल एरानी साफ़ता थ अफ़ा में मुत्यता तहकीकात के लिए माहिरीन फरहम करें। उन्हों ने कहा कि आराम को हमले की तहकीकात मुकमन होने के बाद एरान को जवाब देने के लिए तमाम आप्शन्स पर कौर किया जाएगा। अफ़िदाई तहकीकात में ये बात सामने आई है कि तेल तनसीबात पर होने वाले मिजाईल हमलों का मंबा एरान था। साओधी वजीर खारजा ने कहा कि एरान ने हिजबुल्ला और ओसी मलेशिया को बेलिस्टिक मिजाल फरहम किये हैं। खिते को अदम इस्तिकाम से दोचा फायर किये और यमन को इमदाद पहुँचाने में रुकावतें पैदा की। उन्हों ने इल्जामाइद किया कि एरान पावनिया खत्म कराने और दोबारा हत्यार बनाने की भरपूर कोशिश कर रहा है। साओधी वजीर खारजों ने कहा कि एरान के साथ होने वाला जोहरी म हाईदा कमजोर है लहाजा उसमें तरमीम जरूरी है। याद रहे कि साओधी अरब की तेल तनसीबात पर होने वाले मिजाल और ड्रॉन्स हमलों के बाद मुमलिकत में तेल की पैदावार और निफ्स होकर रह गई है जो आलमी तेल मंडी का 6 पीसद है। कुछ बात कर लेते हैं अक्वाम में मुत्तर की जनल इसमली से खताब करते हुए एरान के सदर हसन रूहानी ने कहा कि मश्रीक वस्ता में एक मामूली गलती बड़ी तबाही का वाइस बन सकती है जिससे बचने के लिए मश्रीक वस्ता के मुमालिक को अमरीका की जानिप देखने के बज़ाए अपने मसाईल आपस में हल करना चाहिए मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में बेरल अक्वामी खबरसाइदार के मुदाबक अक्वाम मुदादा की जॉर्नल अस्सेमली से खताब करते हुए एरान के सदर हसन रूहानी ने कहा कि मश्रीक वस्ता में एक मामूली गलती बड़ी तबाही का बाइस बन सकती है जिससे बचने के लिए मश्रीक वस्ता के मुमालिक की जॉर्न देखने के बज़ाए अपने मसाइल आपस में हल करना चाहिए हसन रूहानी ने अमरीका को खबरदार किया कि मश्रीक वस्ता की किसी एक रियासत का महाफिज या वकील नहीं बने अमरीका अबनाए हरमुस इस्तमाल करने वाले तमाम मुमालिकों अमन के लिए मुझाखरात की दावध देता है अमरीका 18 साल से खवानिस्तान और 4 बर सुसे राक और शाम में नकाम रहा है उसका किरदार सालिसी के बज़ाए फरीग कर रहा है अमरीकी सदर के मुझाखरात की दावध का जवाब देते हुए एरानी सदर ने कहा कि एरान पराइद बिला जवास बाबन दिया खतम किये बिना कोई मुझाखरात नहीं करेंगे अमरीका पहले खुद मुहाइदा तोड़ता है फिर हमें मुझाकरात की दावत देता है जोरी मुहाइदा तोड़ना उसकी एक मिसाल है अमरीका के बगएर यॉर्पी मुमालिक भी वादे निभाने में नाकाम साबित हो रहे हैं इसी के साथ ही टाग टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों और अब देश के लिए देखते रहें टाग टीवी